नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका सुजा इन्फो टेक में मैं हूँ सुजा और आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे अपने स्मार्ट फोन के माध्यम से मुबाइल दोरा खीचा गया फोटोज को पास्वर्ट साइज फोटो में कैसे कनवर्ट करें यानि कि आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे अपने स्मार्ट फोन के माध्यम से पास्वर्ट साइज फोटो कैसे बनाए इसका इस्तेमाल आप किसी भी ऑनलाइन फोर्म या किसी भी काम मिले सकते जहां पर आपको पास्वर्ट साइज फोटो की ज़िरूरत होती है तो सबसे पहले आपको बता दे कि इसके लिए आपको प्लेश्टोर से एक अप्लिकेशन डाउलोड करना होगा जिसका नाम है हम यहाँ पर आपको दिखाने की कोशिश करते हैं उसका नाम है पिकसार जो कि अभी आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं यहीं वह अप्लिकेशन है तो इस अप्लिकेशन को आप प्लेश्टोर से डाउनलोड कर ले प्लेश्टोर पर जाए और साज करें पिकसार आपको फिरी में अबलेबल है मिल जाएगी उसके बाद सिंप आपको इस प्लस वाली आइकन पर क्लिक करने होंगे क्लिक करने के बाद आपके जो फाइल है वा जाएंगे जैसा कि हमें इस फोटोज को बनानी है तो हमने इस फोटोज को स्लेट किया स्लेट करने के बाद यहां पर एक आपको एक टूल से दिखने को मिल जाता है जिसका न कि कैसे आपको स्लेट करना है जैसा कि हम कर पा रहे हैं कि सिंपल इस तरीके से करने के बाँ अच्छे तरीके से कर ले उसके बाद यहां पर आपको एक इरो का जो साइन दीख रहा है यहां पर आपको क्लिक करना है उसके बाद आपको यहां से एक बार इससे अनलोग करके देख लेना है कि किस तरीके से रिमोग हुआ है जैसा कि हम यहां फ्रीवीव पर क्लिक करके देखें तो आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा भी वाइट है तो फिर से आप इसे स्मूथ कर सकते हैं इस तरीके से जैसा कि हम यहां से कर पा रहे हैं तो सिंपल इतना करने के बाद एक बार फ्रीबूप पर क्लिक करेंगे और सिंपल सेफ कर देंगे अच्छे अगर हो गई हो तो तो यह तो हुआ फोटोज का जो बैग्राउंड था व हम यहां पर सेफ कर दिए इस फ्रुजेक्ट में यह मेरे फाइल में सेफ हो गया और फिर से आपको जाना है यहां पर एक टेक्स्ट लेयर ही हम आपको लेकर कर दिखाते हैं जैसा कि हम लिए यहां से बैग्राउंड के रूप में सिंपल हम क्लिक किये और इसी टेक्स्ट को हम क्लर चेंज करके अपना बैग्राउंड बना लेंगा हला कि आप दूसरे तरीका से बैग्राउंड भी ले सकते तो चलिए हम इसका जो क्लर है वो चेंज कर लेते हैं कुछ इस तरीके का यह वाला ठीक ना और सिंपल हम इस टिक पर क्लिक करते हैं उसके बाद हम यहां पर फिर से जाएंगे फोटो में और अपना फोटो आड़ कर लेंगे जो कि हमने रिमॉफ किया है बैग्राउंड तो आप देख सकते हैं हमारे सामने यह वहीं फोटो है जिसे हम अभी वाज efici कि रिमॉफ किया इस तरीका से आपको कर लेना है उसके बाद इस्टीक मार पर क्लिक करनी है值 इस घल मार पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको एक टूर मिल जाता है इस फ़्रापोar करने के बाद यहां सब को क्रॉफ कर लेना है तो सिंपल इस तरीक साथ तरीक से अडियास करके आप इस टीक मार्क पर क्लिक करेंगे तो आपका जो फोटो है वो क्रॉप हो जाता है और आपका फाइनली आपका फोटो बन जाता है अगर इस फोटो में आप आउटलाइन बॉल्डर लगना चाहते हैं यहां से आप अपना सेलेक्ट कर सकते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं हम यहां से स्लेक्ट कर लिया इस ट्रॉक लेबल को हमें आप टू कर देते हैं और सिंपल इस से पर क्लिक करते हैं उसके बाद आप इस इस पर एरो फर क्लिक करके सेव टू गैलरी पर करेंगे तो यह फोटो फाइनली आपक गैलरी में और वहाँ पर आपको इस फोटो को ओफन करके दिखाते हैं जैसा कि हम आज चुके हैं जहां यहीं हुआ और यहीं वह फोटो है तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके का यह वह उन गया है यहाँ पर आप इसी तरीके से आप अपना पास्वड साइज फोटो अपने फोन पर ही बना सकते हैं यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें कॉन बॉक्स बताइए और अब तक भी आप हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब पर अपने दोस्तों साथ में सेयर किजिए मिलते हैं और रागले बीओ में